Hello and I welcome you to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now Vladimir Putin ने कुछ ही घंटों पहले एक स्टेटमेंट दी है जिसको पूरी दुनिया कवर कर रही है, क्योंकि इसका इंपैक्ट पूरी दुनिया पर ही होगा। व्लादिमीर पुतिन ने एक निर्णय लिया है जिसका मेन इंपैक्ट तो खैर रशिया पे होगा, मगर बाकी कई कंट्रीज के लिए भी डिसीजन पुतिन ने ही यहाँ पर ले लिया है। यहाँ पे आप देखोगे ये आर्टिकल है, पुतिन कह रहे हैं we do not want Afghan militants arriving under cover of refugees. Russia ने क्लियर कर दिया है कि Afghanistan से ये बिल्कुल भी refugees नहीं लेंगे। इनको डर ये है कि रेफ्यूजी की आड़ में यहाँ पे आतंकवादी इनके देश में ना आ जाए। और रशिया ने यहाँ पर यह स्टेटमेंट सिर्फ खुद के लिए नहीं दी है, जो सेंट्रल एशियाई देश है उनके लिए भी दी है। अब आप कह सकते हैं कि इस निर्णय के बाद Afghanistan से जो लोग निकलना चाहते हैं, जो लोग Airport के बाहर बस वेट कर रहे हैं कि कैसे भी करके हमें इस Taliban रूल Afghanistan से बाहर निकालो, उनके लिए एक सुरक्षित जगह ढूंढना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। और India, US, Australia, various countries को अपनी खुद की पॉलिसी भी यहाँ पर देखनी पड़ेगी कि क्या हम यहाँ पर refugees को रिसीव करके ठीक कर रहे हैं या फिर हमको भी जो पुतिन की पॉलिसी है ये फॉलो करनी चाहिए। और सिंस इस वीडियो में हम प्राइमरली फोकस करेंगे सेंट्रल एशिया पर, आपसे मैं यहाँ पे एक प्रश्न पूछूंगा regarding the Central Asian countries. प्रश्न आपके सामने यह है, बाय the way मैं चाहता हूँ आप सब लोग क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें इन द कमेंट सेक्शन बिलो। और अगर आपने World Affairs को सब्सक्राइब नहीं किया है so subscribe to World Affairs. So question आपके सामने ये है कि जो ये सेंट्रल एशियाई देश आपके सामने हैं, इनमें से सबसे ज़्यादा आबादी किस देश की है? कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, तजिकिस्तान। ये यहाँ पे मैप पे आप देख सकते हैं, ये सब देश है। कमेंट सेक्शन में करो आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। Now social media पे आप लोगों ने कई बार वीडियो देखी होगी फ्रॉम Afghanistan Kabul Airport, किस तरीके से लोग बस बाहर निकलना चाहते हैं Afghanistan से। और एक रेफ्यूजी क्राइसिस पूरी दुनिया के सामने अब आ चुका है कि Afghanistan से जो लोग भागना चाहते हैं इनको कहाँ पे रखे, कौन सा देश इनको एब्जॉर्ब करेगा। अभी के लिए जो वेस्टर्न देश है उन्होंने ये कहा है कि कुछ यहाँ पे हम अपनी जिम्मेदारी निभाएंगे। फॉर एग्जाम्पल यूके ने कहा है कि हम बीस हज़ार Afghan Refugees को जगह देंगे, इसमें प्राइमरली ये प्रायोरिटी देंगे विमेन और चिल्ड्रन को। ऑस्ट्रेलिया ने कहा है कि ये लोग शरण देंगे तीन हज़ार Afghan Refugees को। कनाडा ने कहा है कि बीस हज़ार। इसी तरीके से वेरियस कंट्रीज कंट्रीब्यूट कर रही है। मगर प्रॉब्लम ये है कि जो मेन आसपास की कंट्रीज हैं Afghanistan की, वो लोग यहाँ पर रेफ्यूजी लेने को तैयार नहीं है। फॉर एग्जाम्पल पाकिस्तान ने ऑल टुगेदर अपनी जो बॉर्डर है ये सील कर दी है विद Afghanistan और ये कहा है कि हम बिल्कुल भी और refugees एक्सेप्ट नहीं करेंगे फ्रॉम Afghanistan, क्योंकि ऑलरेडी पाकिस्तान में करीब तीन मिलियन मतलब कि तीस लाख Afghan Refugees हैं जो पिछले बीस साल में धीरे धीरे पाकिस्तान में आए थे। फिर आप अगर देखो ईरान, ईरान ने भी कर दी है अपनी बॉर्डर क्लोज, तो ये दो जो बॉर्डर थी यहाँ पर ये हो गई है बंद। अब तीन करोड़ अस्सी लाख की आबादी का देश है, Taliban यहाँ पे राज कर रहा है। तो यहाँ पर जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट ये मान के चल रही हैं कि एटलीस्ट एक मिलियन से दो मिलियन लोग तो पक्का यहाँ से भागेंगे और किसी ना किसी कंट्री में उनको शेल्टर चाहिए होगा। तो हम यहाँ पर 20 लाख लोगों की बात कर रहे हैं और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया, यूएस सब मिलाकर मुश्किल से एक लाख लोगों को दे पाएंगे जगह, बाकी 19 लाख का क्या होगा? तो बाकी Afghan Refugees को सेटल करने के लिए यूएसए ने आइडिया दिया कि जो ये सेंट्रल एशियाई देश हैं यहाँ पर, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, ये सब, तुर्कमेनिस्तान, इनको यहाँ पर कहो कि ये लोग रेफ्यूजी एब्जॉर्ब कर लें। ये बहुत बड़ा लैंड है इनके पास, 19-20 लाख लोग तो ये आराम से एब्जॉर्ब कर लेंगे अपनी पॉपुलेशन में। और यूएस ने इन सेंट्रल एशियन कंट्रीज पर दबाव डालना भी स्टार्ट कर दिया था कि Afghan Refugees आप लोग लो, क्योंकि आपके यहाँ ये refugees आराम से पहुँच भी पाएंगे। यूके यूएस पहुँचने के लिए flight चाहिए होंगी, आपको बस अपनी बॉर्डर ओपन करनी है और ये refugees आराम से आपकी कंट्रीज में एंटर हो जाएंगे। मगर पुतिन यहाँ पर बीच में आ गए, इन्होंने ये कहा कि नियत नहीं, मैं ये नहीं होने दूंगा, कोई भी Afghanistan का रेफ्यूजी सेंट्रल एशियन कंट्री में एंटर नहीं करेगा। अब आप यहाँ पे कहोगे अच्छा रशिया खुद के लिए ये निर्णय ले ले, ठीक है, मगर जो सेंट्रल एशियाई देश हैं इनके लिए निर्णय रशिया क्यों लेगा? देखो पहली बात तो आपको पता होना चाहिए कि जो ये सारे देश यहाँ पे आपको दिख रहे हैं इस गोले के अंदर, ये सब आज़ाद हुए थे 1991 से लेकर 1992 में, जब यूएसएसआर टूट के बिखर गया था। ये सारी फॉर्मर यूएसएसआर स्टेट्स हैं और इनके बहुत सारे कल्चरल लिंग्विस्टिक रिलेशंस हैं रशिया के साथ। रशिया इवन सीएसटीओ के अंडर इन सब कंट्रीज को मिलिट्री प्रोटेक्शन भी यहाँ पर करता है प्रोवाइड। और सिंस रशिया के साथ इन सब कंट्रीज के रिलेशन इतने अच्छे हैं तो रशिया ने इन कंट्रीज को दे रखी है फ्री वीज़ा फैसिलिटी। मतलब कि जो ये सेंट्रल एशियाई देश हैं यहाँ के लोग बिना वीज़ा के बस अपना पासपोर्ट दिखाकर एंटर कर सकते हैं रशिया के अंदर और 90 दिन के लिए रह सकते हैं वीज़ा फ्री। ये आप कह सकते हैं कंट्रीज के रिलेशन काफ़ी अच्छे हैं, तो रशिया ने दे रखी है इनको ये फैसिलिटी। अब पुतिन यहाँ पर यह कह रहे हैं कि अगर एक Afghanistan का रेफ्यूजी ये मान लो आ गया उज्बेकिस्तान में, इसने यहाँ पर एंट्री ले ली, अब उसके बाद कल को ये आराम से वीज़ा फ्री ट्रैवल का फ़ायदा उठाकर ये आ जाएगा रशिया में। और रशियन इंटेलिजेंस यहाँ पर ये मान रही है कि बहुत सारे refugees जो Afghanistan से निकलेंगे इनमें से कई मिलिटेंट आतंकवादी भी हो सकते हैं जो कल को किसी कंट्री में अराजकता भी फैलाएंगे। तो इसलिए पुतिन ने यह कहा है कि रशिया की सेफ्टी मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, मैं कोई भी Afghan Refugee को एक्सेप्ट नहीं करूंगा, ना खुद एक्सेप्ट करूंगा, ना सेंट्रल एशियन कंट्रीज को एक्सेप्ट करने दूंगा। ना अब यहाँ पे आप कह सकते हैं मुझे लग रहा है सर व्लादिमीर पुतिन ज़्यादा ही पैरानॉइड हो रहे हैं, इनको ये सब करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपने खुद ही ऐसा कहा कि Afghanistan से कोई रेफ्यूजी जब उज्बेकिस्तान में जाएगा तो रशिया में एंट्री के लिए फिर भी कुछ डॉक्यूमेंट्स तो चाहिए होंगे, वो एटलीस्ट प्रूव तो करेगा कि वो उज्बेकिस्तान का नागरिक है, कुछ पासपोर्ट वगैरह कुछ तो दिखाएगा। ठीक है वीज़ा की आवश्यकता नहीं है, मगर बिना किसी डॉक्यूमेंट के वो रशिया में एंट्री कैसे करेगा? देखो मैं आपको ये बताता हूँ, व्लादिमीर पुतिन में पचास कमियां होंगी, करप्शन के इश्यूज होंगे, वो सब अपनी जगह है।
मगर बहुत ही वाइज आदमी है, कम बोलते हैं मगर जब बोलते हैं तो बात में इनके दम होता है, सोच समझ के बोलते हैं। अब प्रॉब्लम यहाँ पे व्लादिमीर पुतिन को ये दिख रही है कि जो सेंट्रल एशियाई देश है ना, यहाँ पे करप्शन बहुत ज़्यादा है, बला का करप्शन है यहाँ। अब फॉर एग्जाम्पल तुर्कमेनिस्तान को आप अगर देखो तो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में इसकी रैंक है 165। इंडिया की आप अगर देखो रैंक तो हमारी रैंक है 86। तो करप्शन के मामले में मैं कहूंगा भारत काफी बेहतर है, काफी इंप्रूवमेंट कर चुका है compare to Central Asian countries. बाकी आप अगर देखो उज्बेकिस्तान, यहाँ पर तजिकिस्तान, सेम कहानी है, करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में इनकी रैंक बहुत ज़्यादा कम है। और खैर इस इंडेक्स में रैंक कम भी होती, पुतिन जानते हैं अपने नेबरहुड को, उनको पता है कि ऐसी कंट्रीज़ में नकली कागज़ बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है। किसी Afghan रेफ्यूजी को अगर रशिया में आना ही है तो यहाँ पर सेंट्रल एशियन कंट्री में एंटर करके एक फर्जी पासपोर्ट बनाकर ये यहाँ पर रशिया में कर सकता है एंट्री, इसकी पॉसिबिलिटी बिल्कुल है। और रशिया यहाँ पर यह भी कह रहा है कि यूएस ने खुद ये बात एडमिट करी है कि आज के समय इस्लामिक स्टेट के भी जो आतंकवादी हैं ये मौजूद है Afghanistan में, तो कल को रेफ्यूजी बनकर 50-60 भी ये आतंकवादी रशिया में पहुंच गए तो ये तो बहुत डैमेज कर देंगे हमारे देश में। और यहाँ पे आप देख ही पाओगे बीबीसी का आर्टिकल है, यूएसए को डर है कि इस्लामिक स्टेट अटैक कर सकती है Kabul Airport पे। और आप सबको पता है कि 2016 से लेकर 2019 तक आप अगर देखो तो इस्लामिक स्टेट को सबसे ज़्यादा बॉम्ब किस कंट्री ने किया था? रशिया ने किया था। तो ऑब्वियस ही बात है कि कल को ये बदला भी ले सकते हैं रशिया पे। तो व्लादिमीर पुतिन ने बहुत ही सोच समझ के ये बहुत ही बड़ी स्टेटमेंट दी है। इवन दो ये स्टेटमेंट देने के बाद अब यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया, बाकी जगह भी जो यहाँ पर लोग हैं वो सर खुजा रहे हैं कि अगर रशिया यहाँ पर रेफ्यूजी नहीं ले रहा ये कहकर के आतंकवादी आ सकते हैं रेफ्यूजी की आड़ में, तो हम यहाँ पे रेफ्यूजी क्यों ले रहे हैं? हम रिस्क तो नहीं उठा रहे यहाँ पर। इंडिया में भी कई जो एनालिस्ट हैं ये डिस्कस कर रहे हैं कि अगर पुतिन की ये विचारधारा है तो भारत भी रेफ्यूजी क्यों एक्सेप्ट कर रहा है। इंडिया ने भी आपको पता होगा, हालांकि ये तो नहीं कहा कि रेफ्यूजी को हम बसा देंगे, हमने ये बोला है कि Afghanistan का कोई नागरिक, कोई भी हो, किसी रिलीजन का हो, Christian, Muslim, Sikh, does not matter, any religion, अगर वो Afghanistan में अनसेफ फील कर रहा है तो सीधा उसको अप्लाई करना है ई वीज़ा के लिए और भारत उसके डॉक्यूमेंट चेक करके उसको बुला सकता है भारत में और वो छः महीने तक रह सकता है भारत में। उसके बाद हम क्या करेंगे वो अभी डिसाइड किया नहीं है। तो फाइनली यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा आपका ओपिनियन कि क्या यहाँ पर आप व्लादिमीर पुतिन से एग्री करते हैं या फिर आप मानते हैं कि नहीं ये कुछ ज़्यादा ही पैरानॉइड हो रहे हैं, I disagree with Putin, let the refugees come, we welcome refugees. लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में, मैं जानना चाहूँगा आपका ओपिनियन। ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि इनमें से वो कौन सा सेंट्रल एशियन कंट्री है जिसकी आबादी सबसे ज़्यादा है। तो आपके हिसाब से यहाँ पे सही आंसर क्या है? अगर आप वैसे मैप को देखें तो कोई यहाँ पे अंदाज़ा लगाएगा, कहेगा कजाकिस्तान ही होगा, इतना बड़ा देश है, यही होगा आबादी में टॉप। तो इसका आंसर है नहीं, सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन बी उज्बेकिस्तान। यहाँ पे आप देख पाओगे दिस इज उज्बेकिस्तान और यहाँ पे टोटल आबादी है तीन करोड़ छत्तीस लाख के आसपास। कजाकिस्तान की आबादी एक्चुअली बहुत कम है, ज़्यादातर पहाड़ी इलाका है कजाकिस्तान, तो इसलिए यहाँ पे आबादी है एक करोड़ अस्सी लाख के आसपास और बाकी जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं वहाँ पे आपको एक करोड़ की आबादी भी नहीं मिलेगी। और फाइनली यहाँ पे मैं ये भी ऐड कर दूं कि अगर आप लाइफ में एक बार प्रॉपरली यूपीएससी एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप परचेज कर सकते हैं Unacademy का combo offer. This is the ultimate UPSC course Unacademy has to offer. Simply यहाँ पर कमेंट सेक्शन में जो पिन लिंक है इस पर क्लिक करो और यहाँ पे आप खरीद सकते हैं ये कोर्स जिसके अंडर यूपीएससी प्रीलिम्स, मेंस और ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी यहाँ पे आपकी हो जाएगी। ये कोर्सेज अलग-अलग परचेज करोगे तो वैसे ही आपको दस बीस हज़ार फालतू पे करने होंगे। कॉम्बो में मिलता है आपको डिस्काउंट, इसके ऊपर एक एडिशनल डिस्काउंट आपको और लगेगा अगर आप यूज़ करते हैं यहाँ पे प्रोमो कोड PD10, प्राइसेस और भी ज़्यादा यहाँ पे गिर जाएंगे। So save your hard earned money, use the code PD10। और इसी नोट के साथ ये है यहाँ पर वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.